ठंड से लोग मर रहे हैं। अभी न्यूक्लियर पावर प्लांट पे अटैक हुआ है, बीस प्रतिशत बिजली चला जाएगा। तो ये तो ये तो मानवता का नाम पे कलंक है। लड़ते हैं लीडर आपस में, लड़ती है सेना ज़मीन पे और मरते हैं आम जनता। ये दुर्भाग्य है विश्व का। ये जो था जपोरोजिया में, ये रशियन टैंक्स ने थर्मल इमेजेस का जो फैसिलिटी होता है टैंक्स में, उसका इस्तेमाल करके उन्होंने गोला दागा और उससे आग लगी। आग कहाँ लगी? जो जपोरोजिया के न्यूक्लियर प्लांट है उसका एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक जो है, जो ट्रेनिंग एरिया है, उसमें आग लगी। जो कोर प्लांट है उस पर अटैक नहीं था, पहली बात। तो आज की रेडिएशन लेवल में कोई बदलाव नहीं आया है। तीसरी बात, आग कंट्रोल में आ गई है, तो जो खतरा था वो टल गया है। लेकिन अब आते हैं कि रूस ने ऐसा क्यों किया। मेरा ख्याल है कि रूस संदेश देना चाहता है यूक्रेन को, प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की को, कि आप सरेंडर करो, नहीं तो हम न्यूक्लियर ऑप्शन लेंगे। यदि रूस सचमुच में न्यूक्लियर ऑप्शन लेना चाहता था तो वो कोर प्लांट जो था उसको अटैक करता, ध्वस्त करता, और फिर तो रेडिएशन बढ़ता और फिर तबाही मचती और इसका इफेक्ट यूरोप पे भी पड़ता। जो चेरनोबिल में हुआ था उससे दस गुना डैमेज ये होता। तो क्या यूरोप को ये एक्सेप्टेबल है? प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की तो वही अब मैनूवर कर रहे हैं, यूरोप को कह रहे हैं कि आप अपने अपने आप को खतरा से तो बचाओ, मतलब उनका संदेश साफ है कि तुम मेरे साथ आओ। तो ये रूस की, मेरा ख्याल है रूस गलत कर रहा है। और पहला चीज़ है कि जिनेवा कन्वेंशन कहता है कि आप नॉन मिलिट्री टारगेट्स को टारगेट नहीं कर सकते। तो पावर प्लांट तो बिजली सप्लाई करता है, ये न्यूक्लियर बम वाला तो नहीं है, ये तो न्यूक्लियर प्लांट है, थर्मल पावर प्लांट है, बिजली जनरेट करता है। और यूक्रेन का 20 प्रतिशत बिजली यहाँ से जाता है। तो यदि 20 प्रतिशत बिजली नहीं जाएगा, इसका मतलब है russia जो है, पुतिन दबाव की राजनीति खेल रहे हैं कि तुम सरेंडर करो, और 20 परसेंट बिजली नहीं जाएगा तो ठंडे से ठंड से लोग मर जाएंगे, रोड रेल नहीं चलेगा, घर में कनेक्शन नहीं होगा, लोग ठंड से मरेंगे। तो ये तो बहुत ही भयंकर सीन है, ये तो मानवता के नाम पे ये ये तो बहुत ही काला धब्बा है। तो मेरा ख्याल है ऐसे ऐसे जो पावर प्लांट्स हैं जो एसेंशियल सर्विसेज में आते हैं, उनको जैसा यूनाइटेड नेशंस ने कहा कि 30 किलोमीटर का एक्सक्लूसिव जोन है, तो out of bound out of bound होना चाहिए एनिमी कंट्रीज़ के लिए। वहाँ पे एक स्पेशल डिस्पेंसेशन होना चाहिए कि वहाँ उस देश की जो सेना है ऐसे ऐसे प्लांट को प्रोटेक्ट करेगी, उस पर आप अटैक नहीं कर सकते। ऐसे ऐसे प्रोविजन होना चाहिए। यूनाइटेड नेशंस कर क्या रहा है? वहाँ के लोग एसी में बैठ के कॉफ़ी पीते हैं, यही उनका रोल है क्या? मिडिल ईस्ट में ऑयल रिजर्व्स का रिजर्वायर जो है उसका सतह घटता जा रहा है। रूस विश्व का ग्लोबल राजा बनना चाहता है गैस सप्लाई में। उसकी दृष्टिकोण लगी हुई है नॉर्थ पोल पे, आर्कटिक ओशन पे, जहां कहा जाता है trillion worth of oil reserves है।
दूसरा बिंदु, रूस चाहता था कि यूक्रेन के माध्यम से फोर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन टू वो यूक्रेन के माध्यम से जर्मनी तक पहुंचाए। जब ऐसा होता तो जर्मनी का मतलब 80 परसेंट मान के चलो गैस का रिक्वायरमेंट रूस मीट करता। तो जब इतना बड़ा कॉमर्स का रिलेशनशिप होगा, रिश्ता होगा जर्मनी के साथ, तो नाटो तो कमज़ोर पड़ेगा। ये अमेरिका को और नाटो को बर्दाश्त नहीं था कि जर्मनी ऐसा महत्वपूर्ण देश हमारे क्षेत्र से बाहर जा रहा है, रूस के नज़दीकी जा रहा है। ये ये था मुख्य कारण, कारण नंबर एक। कारण नंबर दो, थ्रेट परसेप्शन। National सिक्योरिटी के लेके पुतिन चिंतित थे। वो समझ रहे थे कि जिस तरह से पूर्वी दिशा में एक्सपेंशन हो रहा है नाटो फोर्सेस का, खतरा उनके द्वार तक आ रहा है, तो खतरा तो उनके दरवाजे पर खड़ा है। तो पुतिन ने तो पूछा कि क्या अमेरिका को एक्सेप्टेबल है कि कनाडा में मैं मिसाइल्स डिप्लॉय कर दूं? उन्होंने प्रश्न पूछा, तो खतरा तो है। नाटो और यूरोप सोचते हैं कि यदि यूक्रेन रूस के हाथ में चला गया तो खतरा उनके दरवाजे पे है। तो सवाल है, दोनों का मुख्य उद्देश्य है कि खतरा किसके दरवाजे पे पुश किया जाए, यूरोप के दरवाजे पे या रूस के दरवाजे पे। ये है थ्रेट परसेप्शन। दूसरा बिंदु ये है, रूस को कतई बर्दाश्त नहीं है कि यूक्रेन पूरी तरह से नाटो और अमेरिकन इन्फ्लुएंस प्रभाव में उसमें विलीन हो जाए। नहीं, बोलते पुतिन समझते हैं ये मेरे राष्ट्र के लिए सुरक्षा का विषय है, उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। जो विश लिस्ट है वो विश लिस्ट बहुत डिफिकल्ट है, उसको सॉल्व नहीं किया जा सकता। प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की कहते हैं रशियन ट्रुप्स विड्रॉ करो, सीज फायर करो। पुतिन कहते हैं कि आप जो नॉर्थवर्ड मूवमेंट है पूर्वी दिशा में वो स्टॉप करो, लीगल गारंटी दो कि आप नाटो नहीं ज्वाइन करोगे, आप अपना इंडिपेंडेंट सॉवरेन स्टेटस रखोगे, आप जो ज्वाइंट ट्रेनिंग नहीं करोगे। ट्रुप्स जो है सत्ताईस में उन्नीस सौ संतानवे के बाद जितने कंट्रीज नाटो ज्वाइन किए हैं तो वो वो सब देश में नहीं हो सकते हैं जो सत्ताईस में उन्नीस सौ संतानवे के बाद उस सब देश में आप डिप्लॉय नहीं कर सकते। ये एग्रीमेंट था, लेकिन एग्रीमेंट का तो सम्मान नहीं किया अमेरिका ने। तो ये दोनों का दोनों का एस्पिरेशंस को, जो डिमांड लिस्ट को पूरा करना मुश्किल है। क्या मुमकिन है? मुमकिन ये है कि अक्रॉस द टेबल या यूनाइटेड नेशंस में बात उठाया जाए कि लीगल गारंटी दिया जाए मिस्टर पुतिन को कि यूक्रेन सॉवरेन स्टेट रहेगा, वहाँ पे यूएस अमेरिका का और नाटो का कोई प्रेजेंस नहीं होगा। ट्रू माने में, सही माने में सॉवरेन स्टेट रहेगा, न रूस का इंटरफेरेंस, न अमेरिका नाटो का इंटरफेरेंस। यदि ऐसा होगा तो मेरा ख्याल है मिस्टर पुतिन का मेन कंसर्न ये है कि खतरा दूर रखो अपने दरवाजे से, तो सॉफन अप होंगे। और भी कुछ बार्गेनिंग हो सकती है कि जेलेंस्की को हटाओ, वो प्रो रशियन कैंडिडेट को प्रेसिडेंट बनाने के चक्कर में रहेंगे, वो बात की बात है। अभी सीज फायर हो, आम जनता मर रही है, लोग भूखे मरने की स्थिति में पहुंच चुके हैं, ठंड से लोग मर रहे हैं, अभी न्यूक्लियर पावर प्लांट पर अटैक हुआ है, बीस प्रतिशत बिजली चला जाएगा, तो ये तो ये तो मानवता का नाम पे कलंक है। लड़ते हैं लीडर, आपस में लड़ती है सेना ज़मीन पे और मरते हैं आम जनता। ये दुर्भाग्य है विश्व का। मैं न पाकिस्तान जुडिशरी पे विश्वास करता हूँ, न पाकिस्तान Army पे विश्वास करता हूँ, कतई नहीं, नेवर। क्या पाकिस्तान की जुडिशरी इंडिपेंडेंट है? नहीं। वहाँ के जजेस डरते हैं पाकिस्तान Army से, और पाकिस्तान Army कमांडर जाधव को निकलने देगी शिकंजे से? कतई नहीं। तो ये जो कहा जा रहा है कि हिंदुस्तान को मौका दो, अभी तक क्यों नहीं इस बात को माना? कितने साल हो गए कमांडर जाधव का केस हम लोग कितना दिन से रिव्यू कर रहे हैं, तो वो तो न्याय मिलेगा नहीं। पाकिस्तान का लॉयर खड़ा नहीं होगा कोई पक्ष में कमांडर जाधव को, क्योंकि पाकिस्तान में उसको खा जाएगी, रात रात उठा लेगी। तो कमांडर जाधव को न्याय नहीं मिलेगा, पूर्ण विश्वास है। धीरे धीरे स्लो डेथ उनका होगा। पाकिस्तान Army तो ऑलरेडी उसको कितना बर्बरता के साथ ट्रीट कर रही है, टॉर्चर कर रही है, आपको भी पता है। आपने फेशियल एक्सप्रेशन देखा था जब उनकी माँ मिलने उससे गई थी, वो तो एक सिटिंग मूर्ति बन गया। उनको केमिकल इंजेक्शन दे दे के, ये करके, ब्रेन वॉश करके, टॉर्चर करके उनको तो तबाह कर दिया है। उनको न्याय नहीं मिल सकता, वो धीरे धीरे बेचारे वहीं मर जाएंगे। तो ये दुर्भाग्य है, बट वही पाकिस्तान है।